नाश्टे में आलू या गोभी के पराठे तो आपने कई बार खाये हैं लेकिन कि आपने कभी नारियल कोकोनट पराठा खाया है इसे फ्रेश नारियल डूद और घी जैसे टेस्टी चीजों से बनाया जाता है विकेंड पर आप इसे बना सकते हैं और बच्चों से लेकर बड़ो तक सभी को खुश कर सकते हैं अगर आपके घर में मेहमान आ रहे हैं और आप उनके लिए कुछ स्पेशल बनाना चाहते हैं नारियल पराठा बेश्ट रहेगा इसमें फ्रेश नारियल आपको एक क्रीमी टेश्ट देगा इसे दूद दही के साथ सर्व किया जा सकता है तो चलिए जानते हैं नारियल के पराठे की सबसे आसान रेसिपी एक फ्रेश नारियल को तोड़ कर अच्छी तरह से धो लीजिए फिर इसके उपर का ये कथई वाला भाग चाकू से छील कर हटा लीजिए और इसकी बीच की सफेद मलाई निकाल लीजिए फिर इसे कदू कस कर लीजिए तो मैंने यहाँ पर नारियल को कदू कस करके ले लि करेंगे इस से बहुत अच्छी इसमें हुषबु आएगी साथ में थोड़ा से इसमें डूद एट करंग에 मैने फूद लिए सारा जूद एक साथ नहीं डालना है thouldा थूद डूद डाल करके इसे हम पीसेँगे नारियल को मैंने पीस लियाया और इससे पीसते समय मैं मैं h Bundesregierung याने हाफ कब के करीब दूर इसमें एट कर लिया है इसे हम साइट पर रख लेंगे अब एक ठाली में हम लेंगे गेहु का आठा आठे को अच्छी तरह से चालिया है यहां पर मिले रही हूँ डेड़ कटोरी गेहु का आठा इसकी जगा पर आप मेदे का यूज कर सकते हैं या फिर आदा आठा और आदा मेदा भी ले सकते हैं मिला करके आठे के बीच में इसे जगा बना लें अब इसमें हम डालेंगे दो टी स्पूल गी या आप तेल का इस्तमाल भी कर सकते हैं और मखन पिगला कर भी डाल सकते हैं इसे गी का टेस्ट इसमें बढ़िया आता है तो घी डाल कर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें, दोनों हाथों से रप करते हुए, गेम काटा और घी अच्छी तरह से मिक्स करके डो तेयार करना है, और सांथी साथ इसमें हमें दो चुटकी बेकिंग पावडर और एक चुटकी नमक डाल करके मिला देना है, इसके बाद नारियल डूद और शकर का जो पेश्ट हमने पीस कर रखा है न मिक्सी में ये इसमें डाल दें, तो आटे के बीच थोड़ा सा गड़ा बना कर और ये पेश्ट इसमें डाल दीजे, अब इससे नारियल के मिक्स्चर में हमें आटे को इस तरह से गूथ लेना है, हमें पानी पानी एट कर सकते हैं, और अगर लगे कि ये थोड़ा सा नरम हो गया है, तो थोड़ा सा गहूं का आटा आप मिला सकते हैं, आटे को गुदने के बाद आप दस मिनीट के लिए इसे कवर करके रख दीजे, जिससे ये अच्छी तरह से सेट हो जाएगा, आटे को रखे बेलेंगे तो पटे की नहीं, अब पटे पे थोड़ा सा आटा इसे स्ट्रिकल कर लेंगे, और हलके हाथो से बेलते हुए थोड़ा सा मोटा गोला कार पराथा बना करके हमें तयार कर लेना है, इसके किनारों को काटने के बाद इन्हें हटा लीजे, और इसे दूसरी लोई पराथा बेल लीजे, इसी तरह से बागी के सारे पराथे बेल करके तयार कर लीजे, और इस पराथो को हम अलग एक प्लेट में रखते जाएंगे, यह देखिए पराथे बन गया हैं, गोल गोल एक से, अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के प्रोसेस में, इसके लिए गेस तवे पर जब हम पराठे डालते हैं तो ये नीचे से चिपक जाता है और थोड़ा सा घी आगर आप शुरू बार में लगा देंगे न तो ये तवे पर चिपकेगा नहीं मीडियम आज पर पराठे को में पकाना है जब बेश भूरा हो जाए तब आप पराठे को पलट दीजे पराठे के ऊपर और किनारों पर खोड़ा सा घी तेल या मखन लगाने के बाद इस पेचुला की मदद से आप इसे दबाते हुए पकाईए इस तरह से पकाने पर ये कच् पराठे के दोनों तरफ जब गोल्डन धबें दिखाए देने लगें तो तवे से पराठे को निकाल ले और इसी तरह से बाकी के पराठे भी सेख करके तयार कर लीजाए ये पराठे खराब नहीं होते हैं आप इन्हें सफर में ले जाए लंच बॉक्स में बच्चों को दे हेल्दी तो होते हैं टेश्टी भी होते हैं और सबसे बड़ी खासियत ये है इन पराठे की के ये हफते भर खराब नहीं होते हैं नारियर पराठे को नाश्टे में गर्म ठंडा या दूद दही के साथ मिला कर बहुत ही ज्यादा टेश्टी बनाया जा सकता है और इसी तरह कि मज़िदार recipe के लिए 786NY शंसुन किचन को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़िदार recipe के साथ तब तब के लिए अलवीदा